हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. तो आज हमने ये Falooda बनाया है, तो आज इसकी रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ। तो अगर आप बाहर लेने जाएंगे तो एक गिलास साठ रुपये का पड़ेगा। साठ रुपये में आप घर बैठे सारे परिवार के साथ पी सकते हैं। ये आराम से आठ से दस लोग पी सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी बनी है ये सेवइयाँ। तो मैंने इसको कॉर्नफ्लोर से बनाया हुआ है। आप अरारोट भी यूज़ कर सकते हैं। अरारोट और कॉर्नफ्लोर एक ही है। तो मैंने यहाँ पर इस कटोरी में, ये देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा कि कितनी छोटी है। मैं आपको हाथ में भी रख कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इतनी ही है, मुझे इतना ही चाहिए। इसमें हम छः से सात लोग पीने वाले हैं, तो मुझे इतना ही चाहिए। तो जितना हमने एक कटोरी में आटा लिया हुआ था, उसी कटोरी से नाप कर तीन कटोरी हम इसमें पानी को डालेंगे। जितना हमने आटा लिया हुआ है उससे तीन गुना हम पानी लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक कटोरी हो गई और ये ये गई दूसरी कटोरी इसमें, और ये गई तीसरी कटोरी। तीसरी कटोरी हो गई। हमने तीन कटोरी को पानी, तीन कटोरी जितना पानी को लिया हुआ है। तो अब हम यहाँ पर अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। हमने गैस पर नहीं चढ़ाया हुआ है, हमने गैस से हटाकर अलग से इसको मिक्स किया हुआ है। तो इस तरीके से हमको मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स वगैरह ना पड़े। इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। इसको इस तरीके से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। हमें इसको गैस पर चढ़ाने से पहले हमको एक बर्तन में बर्फ़ डालकर, उसमें पानी डालकर थोड़ी देर रख देना है। इसको गैस पर चढ़ाने से पहले, ताकि सेवइयों को हम उस ठंडे पानी में डाल सकें। तो इस सेवइयाँ बनाने के लिए हमने यहाँ पर इस तरीके का, हम लोग सांचा बोलते हैं इसे, इसको मैंने लिया हुआ है। इसमें अब लोग चकली वगैरह जो बनाने का सांचा आता है उसको मैंने लिया हुआ है। जो बारीक आता है सांचा उसको, तो मैंने यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से धो कर लिया हुआ है। हम इसको, इन सभी चीज़ों को अलग से तैयार करके पहले ही रख देंगे। बाद में हमको इसको गैस पर चढ़ाना है। फिर से एक बार मैं हला हिला रही हूँ ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसके बाद हमको इसे गैस पर चढ़ा देना है। ये आराम से दो या तीन मिनट में ही पक जाएगा। तो मैंने इसको गैस पर रख दिया है और गैस को ऑन कर दिया है। मैंने फ्लेम को ज़्यादा ही रखा है, फुल पे ही रखा है। तो इसको हिलाते ही रहना है, वरना गांठ वगैरह आ जाएँगे इसमें, लम्स वगैरह। तो लम्स को आने नहीं देना है हमको हमको इक्वली पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमको हिलाते ही रहना है। ये आराम से दो या तीन मिनट में ही घट होना शुरू हो जाएगा, टाइट होना। तो इस तरीके से हमको हिलाते रहना है। मैं सारा प्रोसेसर आपके सामने ही कर रही हूँ, मैं वीडियो को स्किप वगैरह नहीं की हूँ। तो इस तरीके से हमको हिलाते रहना है। मैंने एक से दो बार इसको बाहर ट्राई किया हुआ था, इस Falooda जूस को। इसको Falooda जूस ही कहते हैं। तो इसको मैंने बाहर दो या तीन बार ट्राई किया हुआ था। फिर मैंने इसको बनाना सीखा घर पर ही। हम लोग इसको रमज़ान में बनाते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये बनना शुरू हो चुका है, ये घट होना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर हम इसको अच्छी तरीके से हिलाते ही रहेंगे। तो ये ट्रांसपेरेंट होने तक हमको इसको हिलाना है। तो रमज़ान में हम इसको बनाते थे। तो अब दो महीने में रमज़ान आने वाला है, तो इसलिए मैंने सोचा आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर दूँ। हर कोई इफ्तार के टाइम इसको बनाते हैं, कोई ना कोई जूस बनाते हैं, तो मैंने सोचा इसको शेयर कर दूँ आपके साथ। तो ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। इसको हमें थोड़ी देर इस, इसी पर लो फ्लेम पे पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये पक चुका है आराम से। तो हम इसको गैस पर से उतारते ही हमें, मैंने जो सांचा दिखाया हुआ था उसमें डालकर हम जो बर्फ़ का पानी हमने बर्तन में लिया हुआ था उसमें डाल के बना लेंगे सेवइयों को। दिखाती हूँ मैं आगे का प्रोसेसर।
तो इस तरीके से मैंने इसको इसमें डाल लिया है। तो अब ये ऊपर वाला इस पर रख कर इस तरीके से हमको इस प्रेस करना है। हल्के हाथों से हमें प्रेस करके एक ही जगह पर नहीं डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितना गर्म है। हमको ठंडे बर्फ़ के पानी में आप इसमें मैंने एक ट्रे की, एक बर्फ़ की ट्रे डाली हुई थी और एक गिलास में भी रखा हुआ था बर्फ़, वो भी डाला हुआ है मैंने। तो इतना ठंडा है ये पानी, उसमें मैंने इसको डाल लिया है। तो इसको हम फाइव टू टेन मिनट्स के, टेन मिनट्स के लिए रेफ्रिजरेट में रख कर उसके बाद हम हम इसको यूज़ करेंगे, वरना तो ये टूट जाएँगे। तो ये ये बनकर रेडी तैयार था। मैंने ये जूस किस तरह बनाया है, इसकी रेसिपी मैं कल शेयर करूँगी। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।